नमस्कार दोस्तों, रामकला सेथो, दोस्तों मेरे परताबगर ब्लोग चैनल में आप सबका स्वागत है आदोस्तों हम बात करूगा कि गर्मी के मौसम में भी आप जो है अपने गाय और भैस के दूध जो है बाल्टी भर सकते हैं इतना दूध आपकी गाय और भैस देगी बस मात्रे एक चीज़ उसमें और आपको खिला देना है फिर देखिये किस तरह से दूध बढ़ता है और आप खुस हो जाएंगे जो चीज़े हम बता रहा हूँ वो कई तरह से कई जगहों पर आपके गाय भैस में फायदा करता है वो है क्या इस वीडियो में बता हूँ वीडियो लाइक करते है चलने पहली बार जो सब्सक्राइब करके बेला कामेर पर क्लिक लें इसके लिए करना क्या है जो भी आप अपने गाय भैस को जो दूद देने वाले हैं दाना रासन चूनी चोकर खली सब कुछ दे रहे न तो उसी के अंदर आपको करना क्या है कि उसी के अंदर ही जो है आपको इस्ट्रा कुछ नहीं खिलाना है जो आप चूनी चोकर खली और दे रहे हैं उसके अंदर मात्र आपको एक पसु के जैसे एक पसु को खिलाना है तो आपको लगभग दो चम्मच जो धनिया होती है हर धनिया नहीं सूखी धनियागा पाषडर बना लेना है घर पे बना लेने के बाद दो चम्मच वो भी सप्ता में एक बार देना है या दो बार भी दे सकते हैं एक पसु को उससे कही तरक फायदा होगा दूद भी बढ़ेगा गर्मी के मौसम में और थन के जो धार है छाती का धार भी बहुत मोटी हो जाती है और जो गाठ वगारा होती है मस्टाइट का दिक्कत होता है गाठ कभी कभी देखने को मिलता है यह भी सब नहीं होगी और दूद हमें एंक्रियस देखने को मिलेगा दूद हमें बढ़ोत्री देखने को मिलेगा वो भी गर्मी के मौसम में खास कर बहुत अच्छा फार्मूला है इसे जरूर सजरूर आज मैं